भोजन करने के बाद थाली में हाथ धोने से क्या होता है भोजन करने के बाद अगर अपने हाथों को कोई मीड रहा है अपने हाथों को इस तरह पोँच रहा है और जैसे कई लोग है ना पानी में हाथ धोए और बस ऐसे पहुझते हैं वो सब सुपड़ा साप कर देते हैं या भोजन करते ही वो अपना हाथ धोया पहँचा और उंगली चटका रहा है दुरभाग यह है और भोजन करके थाली में ही हाथ धोया तो समझ लीजिए उसने अपने कर्म को कहीं न कहीं पौँच दिया है इसलिए ये एक तरह का अपसगुन कहलाता है रात्री में छूटे बरतन छोड़ना और भोजन करने के बाद थाली में हाथ दोना या थाली में कुला करना या भोजन करके हातों को मीड़ना या उंगली चटकाना ये सब अपसगुन कहलाता है जो अच्छा नहीं है आप सब इतने प्रेम से सत्संग की इसधारा में समलित हो रहे हैं